हईलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे डूब चैनल पर तो गाईस, आज की सटम। में हम आपको पताने वाले हैं कि अगर हवाई मोङाल में ऐप लिष्ट सेटिंग नहीं मिला आए तो कैसे आप इसे सआइग कर सकते हैं इस उडम में हम आपको बताने वाले हैं तो अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए तो गाई सबसे पहले आपको मोबाइल के सेटिंग में जाना है तो चले मोबाइल के सेटिंग में हम चलते हैं सेटिंग में जाने के app list या manage app नाम की setting मिलेगी आप को इस setting पे click कर देना है तो जैसे click करेंगे जहां पर सभी आप रहते हैं आप यहां पर आ जाएंगे जैसा की आप आप देख सकते हैं अब अगर system app को लाना है तो ऊपर की side 2 या 3 dot का एक option रहेगा इस option पे click करना है So system पे click कर देना है system apps भी आ जाएंगे अब जिस app पे click करना है click कर सकते हैं यहां से storage usage पे click करके clear data भी कर सकते हैं जो भी करना रहेगा यहां से आप कर सकते हैं अब guys अगर यहां पर app management वाला options नहीं मिल ला है तो फिर आपको क्या करना है देखिए simply आपको mobile के setting में आना है और आपको चेक करना आपके phone में search वाला option मिल जाएगा उपर रहेगा इस पे click करके आपको लिखना है app तो जैसे आप app लिखेंगे तो app list या app management नाम की setting मिल जाएगी चेक कर लेना नीचे उपर आपको इस setting पे click करना है तो जैसे click करेंगे तो app list यहाँ पर मिल जाएगा आपको app list पे click करना है या manage app का option मिलेगा उस पे click करना है आप वहीं पर आजाएगे और यहाँ से भी आप दिखिए दो या थ्री डॉट पर click करके तो system पे click कर देंगे system apps भी आ जाएंगे जैसा कि यहाँ पर आप देख सकते हैं गाईज और फिर यहाँ से आप किसी भी app पे click करके उसे clear case, clear data या permission को यहाँ से काफ़ी आसान तरीके से allow कर सकते हैं कोई भी problem नहीं आएगा गाईज तो गाईज इस तरीके से आप app list या app management वाले setting को पा सकते हैं जहाँ पर सभी app रहते हैं तो गाईज आज की डूम बस इतना आई वीडियो को like और channel को subscribe कर लेजिए एक प्यारा सा comment भी कर दीजिए थैंक्यू